इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल Consultancy फर्म्स के Regulation से संबंधित है। इंडियन एक्सप्रेस का ये आर्टिकल है, आप GS Paper सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, सरकार को ना बहुत सारे एम्बिशियस प्रोग्राम्स लॉन्च करने होते हैं और उनको इंप्लीमेंट करना होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे गंगा नदी को साफ करवाना है, पूरे भारत के हाउस होल्ड्स तक पीने का पानी पहुंचाना है, दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को एक डेवलप कंट्री बनाना है, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर इंप्लीमेंट करना है, यानी कि बेनिफिशरीज के डायरेक्टली खाते में पैसा पहुंचे। बट देखो, ये सब प्रोग्राम्स सोचने के लिए, ये सब प्रोग्राम्स इंप्लीमेंट करने के लिए सरकार के पास ना उतनी कैपेबिलिटी, उतनी कैपेसिटी नहीं होती। जैसे सरकार में कौन लोग होते हैं, आईएएस ऑफिसर्स या फिर दूसरे ऑफिसर्स। देखो, आईएएस ऑफिसर्स तो जर्नलिस्ट अप्रोच उनकी होती है, स्पेशलाइज्ड नहीं होते, उनके पास स्पेशलाइज्ड स्किल नहीं होती। जैसे कि जल जीवन मिशन है, इस मिशन के थ्रू घर घर तक पानी कैसे पहुंचाया जाए, कैसे नदियों को आपस में जोड़ा जाए, कैसे गंगा नदी को साफ करवाया जाए, इसके लिए ना थोड़ी स्पेशलाइज्ड स्किल हमें चाहिए अगर ऐसे प्रोग्राम के बारे में सोचना है, इसको इंप्लीमेंट करना है। बट सरकार के पास में वो स्किल नहीं होती। इसके अलावा देखो, नई नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं आज के समय में, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, अब इनको रेगुलेट करना है। जो ब्यूरोक्रेट्स हैं या फिर पॉलिटिशियंस हैं, उनको इतनी गहराई से जानकारी नहीं होती एआई के बारे में। जब आपको जानकारी नहीं है तो आप इनको रेगुलेट कैसे करोगे, कैसे गवर्न करोगे किसी चीज को जब आपको उस चीज के बारे में पता ही नहीं है। तो ना इन सभी गैप्स को फिल करने के लिए सरकार क्या करती है, Consultancy फर्म्स को हायर करती है। Consultancy फर्म्स का काम क्या होता है, सरकार को राय देना, सरकार को कंसल्टेशन देना, सरकार को कोई पॉलिसी बनानी है। जैसे दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को एक विकसित देश बनाना है, डेवलप कंट्री बनाना है। सरकार बोलेगी किसी Consultancy फर्म को कि भैया हमने तो अपना लक्ष्य डिसाइड कर लिया है, अब आप हमें प्लान बना के दीजिए कि हम कैसे डेवलप कंट्री बन सकते हैं, आप डिटेल्ड प्लान हमें दीजिए। ये देखो ठीक वैसे ही हो गया जैसे एक स्टूडेंट अपना शेड्यूल नहीं बना पा रहा है, अपना प्लान नहीं बना पा रहा है, वो मेंटर के पास जाता है और मेंटर उसे प्लान बना के दे देता है स्टूडेंट के हिसाब से, स्टूडेंट की स्ट्रेंथ और वीकनेस के हिसाब से। उसी प्रकार से ये Consultancy फर्म्स है ना, सरकार को पॉलिसीज बना के देती हैं, प्रोग्राम्स बना के देती हैं, और बहुत सारी Consultancy फर्म्स इन प्रोग्राम्स और पॉलिसीज को इंप्लीमेंट भी करवाती है सरकार के साथ मिलके।
आप एग्जांपल्स देखिए, ग्लोबल फर्म्स जैसे मैकिन्से, बीसीजी, बेन, ये सरकार की मदद करती है हाई पॉलिसी लेवल डिसीजंस लेने में। स्ट्रेटेजिक प्रायोरिटीज क्या होनी चाहिए सरकार की, ये डिसाइड करवाने में ये फर्म्स सरकार की मदद करती हैं। ये बिग फोर फर्म्स जैसे ईवाई, पीडब्ल्यूसी, केपीएमजी, डिलोइट, ये सरकार की मदद करती हैं प्रोजेक्ट के इंप्लीमेंटेशन में, जैसे जल जीवन मिशन को कैसे इंप्लीमेंट किया जाए, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड को कैसे कॉर्पोरेटाइज किया जाए। इसके अलावा और एग्जांपल्स देखिए कैसे सरकार इन Consultancy फर्म्स का यूज करती है, इनकी सर्विसेज लेती हैं। जैसे अभी ना कोई सर्विस सरकार प्रोवाइड कर रही है, वो मैनुअल प्रोवाइड की जा रही है। फॉर एग्जाम्पल पेंशन देना सिर्फ एक एग्जाम्पल है। सरकार चाहती है कि पेंशन का पैसा डायरेक्टली खाते में जाना चाहिए और बीच में कोई लेयर नहीं होनी चाहिए। जिसको अप्लाई करना है पेंशन के लिए वो भी ऑनलाइन अप्लाई कर सके, किसी ऑफिशियल के पास जाने की जरूरत नहीं है। तो ये चीज सरकार सब कुछ ऑनलाइन करना चाहती है, लेकिन सरकार को पता नहीं कैसे ऑनलाइन किया जाए। सरकार Consultancy फर्म की सर्विस लेगी, वो सरकार को सजेस्ट करेगी कि ये प्रोजेक्ट आप ऐसे इंप्लीमेंट कर कीजिए, इसके लिए एक टेंडर निकालिए, जो भी है, किसी IT company से बात कीजिए, सब कुछ ये Consultancy फर्म सरकार के लिए इंप्लीमेंट करवाएगी। इसके अलावा गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, उनकी कैपेसिटी बिल्ड करवानी है, उनको नई तरह की ट्रेनिंग देनी है किसी चीज़ की, तब भी इन Consultancy फर्म्स की सर्विसेज ली जाती है। ये फर्म्स सरकारी कर्मचारियों के लिए वर्कशॉप ऑर्गेनाइज करती हैं, उनको मॉडर्न ईरा के हिसाब से स्किल्स देती हैं, उनको ट्रेन करती हैं ताकि वो लोग बढ़िया ढंग से लोगों को सर्विसेज प्रोवाइड कर सकें। सबसे लास्ट में रिसर्च एंड डेटा एनालिसिस, ये जो फर्म्स हैं सरकार की मदद करती हैं डेटा एनालिटिक्स में, डेटा को एनालाइज करने में, रिसर्च करने में, क्योंकि सरकार के पास उतनी कैपेसिटी नहीं होती सरकार डेटा को एनालाइज करके नई पॉलिसीज बना सके। तो ये फर्म्स सरकार के लिए डेटा क्या एनालिसिस करती हैं और उस एनालिसिस के आधार पर सरकार फिर पॉलिसीज में आवश्यक फेरबदल करती है। जैसे मान लीजिए मनरेगा से संबंधित कुछ डेटा सामने आया कि मनरेगा से फायदा नहीं हो रहा है, तो सरकार उस डेटा का इस्तेमाल करेगी और मनरेगा के लिए फंडिंग कम कर देगी, समझे? लेकिन देखो इन Consultancy फर्म्स को हायर करने के ना बहुत सारे डिसएडवांटेजेस हैं। सबसे पहला कॉस्ट का है। सरकार ने पिछले पांच सालों में फाइव फाइव थाउजेंड मिलियन रुपीज खर्च कर दिए इन Consultancy फर्म्स के लिए। बार बार इनको सरकार हायर करती है, पैसा जाता है ना जेब से। ग्लोबल Consultancy फर्म्स हैं, खूब पैसा लेती हैं, बहुत ज्यादा। यही पैसा देखो आप गरीबों के लिए इस्तेमाल कर सकते थे, इंफ्रास्ट्रक्चर और डेवलपमेंट के लिए इस्तेमाल कर सकते थे। नेक्स्ट, लैक ऑफ अकाउंटेबिलिटी। देखो Consultancy फर्म की सर्विस तो ले ली, उन्होंने सजेस्ट किया कि आप स्वच्छ भारत मिशन को इस प्रकार से इंप्लीमेंट कीजिए, लेकिन मान लीजिए सरकार ने उसी प्रकार से इंप्लीमेंट किया लेकिन रिजल्ट नहीं निकला, Consultancy फर्म्स ने जो एडवाइस दी थी वो फेल हो गई, रिजल्ट बिल्कुल नेगेटिव रहा, शहर साफ नहीं हुआ, तो फिर क्या फायदा? क्या कोई अकाउंटेबिलिटी फिक्स करेगा इन फर्म्स की कि आपकी एडवाइस फेल हो गई अब आप पैसा दीजिए? नहीं, ऐसा नहीं होता है। नेक्स्ट, डिपेंडेंस। अब देखो एक पॉइंट ये है, सरकार बार बार इन कंसल्टेंट की मदद लेती है, तो एक लेवल के बाद तो सरकार तो इनके ऊपर डिपेंडेंट हो गई ना पूरी तरह से। सरकार तो कुछ करेगी नहीं, छोटी से छोटी चीज करनी है, हाँ यार इन Consultancy फर्म्स की मदद ले लो। ये सारे काम पहले तो सरकार खुद किया करती थी ना, सरकार के अलग अलग डिपार्टमेंट किया करते थे। अब ये सारे काम Consultancy फर्म्स वाले करेंगे तो सरकार के डिपार्टमेंट्स वालों की तो कैपेबिलिटी और भी ज्यादा खराब हो जाएगी, वो तो निर्भर ही हो जाएंगे। छोटे से छोटा काम करना है हमसे नहीं होगा, फर्म को हायर करो। नेक्स्ट, कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। बहुत बार देखो ये जो फर्म्स सजेशन देती है ना, इनके भी कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होते हैं। जैसे मान लीजिए कोई किसी फर्म को हायर किया कि भैया हमें एडवाइस दीजिए, हमें गंगा नदी को साफ करना है, आप बताइए कैसे गंगा नदी को साफ करें। तो फर्म बोलेगी ठीक है, गंगा नदी को साफ करना चाहते हो तो आप एक मशीन खरीद लो, मशीन या फिर लीज पे ले लो जिसका नाम है एक्स वाई जेड। इस मशीन का उपयोग करोगे तो सारी गंदगी जो है वो गंगा नदी से खत्म हो जाएगी। जबकि बाद में पता लगा ये एक्स वाई मशीन जो है वो उसी Consultancy फर्म की किसी सिस्टर कंपनी की थी। तो अपना ही फायदा करवाने के लिए उन्होंने ये सजेशन दिया कि इस मशीन को लीज पे ले लो। कहने का मतलब क्या है, कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होता है बहुत बार इन फर्म्स का, वो अपना फायदा करते हैं। नेक्स्ट, जॉब डिस्प्लेसमेंट। जैसे देखो सरकार ने आईटी सर्विसेज को आउटसोर्स कर दिया किसी कंसल्टेंट कंसल्टिंग फर्म को। देखो ये काम पहले सरकारी डिपार्टमेंट करते, अगर इस प्रकार से सरकार सारा काम आउटसोर्स करती जाएगी तो फिर तो नई हायरिंग नहीं होगी, सरकार के अंदर कर्मचारियों की संख्या बहुत कम हो जाएगी, जॉब खत्म हो जाएंगी। हालांकि सिर्फ सरकार नहीं है, मतलब सरकार तो कुछ ही जॉब्स प्रोवाइड करती है, मेजर जॉब तो प्राइवेट सेक्टर के द्वारा प्रोवाइड किए जाते हैं, फिर भी जॉब्स की कमी तो होगी। नेक्स्ट, कल्चरल डिफरेंस। देखो ये जो फर्म्स है ना, ये ज्यादा फेमस हैं यूएसए समेत दूसरे डेवलप डेवलप कंट्रीज में। अब भारत सरकार भी इनको हायर करती है तो कई बार ना लोकल सिचुएशन के हिसाब से, लोकल कंडीशंस के हिसाब से ये राय नहीं दे पाती। नेक्स्ट, लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी। सरकार ने पर्टिकुलर फर्म को ही क्यों चूज किया, कब चूज किया, क्या एडवाइस देने के लिए, इन सभी चीजों में ना ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, जनता को भी पता लगना चाहिए। ऐसा नहीं कि बाद में हायर किया था तीन साल बाद, तीन साल पहले और तीन साल बाद आपको पता लग रहा है कि हाँ तीन साल पहले इस प्रोजेक्ट के लिए किसी Consultancy फर्म को हायर किया गया था। तो सीक्रेसी ना हो, ट्रांसपेरेंसी हो। सबसे लास्ट में डैमेज टू रेपुटेशन। कई सारी फर्म्स जो हायर की गई सरकार के द्वारा, उनकी तो रेपुटेशन खराब है कि उन्होंने डेटा ब्रीच किया, डेटा का गलत ढंग से इस्तेमाल किया, डेटा को बेच दिया।
तो ये तो प्राइवेसी का वायलेशन है जो हमारे देश में अब फंडामेंटल राइट है, राइट टू प्राइवेसी। तो ये सारे डिसएडवांटेजेस हमने डिस्कस किए Consultancy फर्म्स को हायर करने के। अब बारी आती है लास्ट में वे फॉरवर्ड की, क्या होना चाहिए। राइटर कहते हैं Consultancy फर्म्स को हायर करना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन कुछ चीजों का ख्याल रखना जरूरी है। सबसे पहली बात जो लास्ट चीज थी, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, सिक्रेसी में काम नहीं चलना चाहिए। दूसरा, क्लियर टर्म्स में यह डिसाइड होना चाहिए फर्म को हायर करते वक्त कि भैया जो आपने सजेस्ट किया है ना, इसकी आउटकम पॉजिटिव आएगी तभी हम पैसे देंगे, अदरवाइज नहीं देंगे। ऐसा कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए कि आपने जो सजेस्ट दिया है, सजेस्ट किया है उसकी आउटकम क्या निकलेगी, आउटकम देखने के बाद ही आपको पैसा दिया जाएगा। नेक्स्ट, इंटरनल कैपेसिटी को इन्हेंस करना। इंटरनल कैपेसिटी मतलब सरकार के अंदर जो ऑफिशियल्स हैं, सरकारी लोग हैं, उनकी कैपेसिटी को इन्हेंस किया जाए ताकि वो खुद ही अच्छे डिसीजन ले सकें। सरकार के पास खुद की कैपेसिटी अच्छी होनी चाहिए। Consultancy फर्म्स के साथ मान लीजिए पांच साल का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया, पांच साल हो गए, उसके बाद ना जानबूझ के अपनी डिपेंडेंसी क्रिएट कर लेते हैं कि ये, ये छोड़ के जाएंगे तो सरकार का काम चलेगा ही नहीं। तो सरकार ये चीज कॉन्ट्रैक्ट में शामिल करे कि हम आपके साथ तीन साल का, पांच साल का कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रहे हैं, जाने से पहले आप नॉलेज देके जाओगे सरकारी ऑफिशियल्स को, ऐसा ना हो कि आप बिना नॉलेज दिए चले जाओ और फिर हमको दिक्कत आ जाए। यानी नॉलेज ट्रांसफर होनी चाहिए सरकारी कर्मचारियों को जाने से पहले। फिर एक अच्छा पॉइंट राइटर ये सजेस्ट करते हैं, आप अल्टरनेटिव सॉल्यूशन भी तो ढूंढो ना। जैसे हमारे देश में यूनिवर्सिटीज हैं, यूनिवर्सिटीज हैं, थिंक टैंक्स हैं, कई सारी नॉट प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, आप इनको हायर करो, ये पॉलिसीज पे बढ़िया बढ़िया रिसर्च करते हैं, थोड़ा सा इनको ट्रेन भी किया जा सकता है सरकार के द्वारा, स्पेसिफिकली ऑब्जेक्टिव दिया जा सकता है कि आप उस पॉलिसी पे काम कीजिए, तो सरकार को इनकी भी हेल्प लेनी चाहिए। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया Consultancy फर्म्स के Regulation से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल ना India Oman Relations से संबंधित है। आप GS Paper 2 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो 16 दिसंबर यानी आज से ओमान के जो सुल्तान है ना, हैथम बिन तारिक, ये भारत की यात्रा पर आ रहे हैं। जनवरी 2020 में इन्होंने ओमान की गद्दी संभाली सुल्तान काबूस की डेथ के बाद, और उसके बाद जनवरी 2020 से गद्दी संभालने के बाद ये इनकी पहली इंडिया विजिट है। वैसे देखो फरवरी 2018 में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गए थे ओमान की यात्रा पर। प्रधानमंत्री मोदी की उस विजिट के दौरान ओमान के साथ भारत ने काफी सारे एग्रीमेंट साइन किए ट्रेड के डोमेन में, डिफेंस, सिक्योरिटी, इन सभी क्षेत्रों में। 2018 की वो विजिट काफी पाथ ब्रेकिंग थी। आप लोकेशन देखिए, ओमान की लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। ये अरेबियन सी है, ये इंडिया है, यहां पे है Oman. Oman, UAE, Saudi Arabia, ये तीनों देश इंडिया के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं।
देखो, जो ओमान की अभी रूलिंग फैमिली है ना, उनके रिलेशन से इंडिया के साथ परंपरागत रूप से काफ़ी अच्छे रहे हैं। जैसे इससे पहले जो सुल्तान थे ना, सुल्तान काबूज, वो इंडिया के प्रति काफ़ी इंक्लाइंड थे। उन्होंने बहुत सारी इंडियन कंपनीज और इंडियन प्रोफेशनल्स को इनवाइट किया था ओमान में, आप यहाँ पे आइए, यहाँ पे ये प्रोजेक्ट लीजिए। बहुत सारे प्रोजेक्ट्स इंडिया को दिए और बहुत सारी चीज़ें इंडिया से इंपोर्ट भी होती हैं ओमान में। ट्रेड कितना है वो मैं अभी आपको बताऊंगा इसी आर्टिकल में। लेकिन रिश्ते काफ़ी अच्छे हैं ओमान के साथ, पीपल टू पीपल टाइज भी काफ़ी अच्छे हैं। ऑलमोस्ट सात लाख का स्ट्रॉन्ग इंडियन डायस्पोरा है यहाँ पे ओमान में, जो रिश्तों को और ज़्यादा मजबूत बनाता है। देखो, वैसे कोल्ड वार के दौरान और इवन उसके बाद भी अरब कंट्रीज है ना, अरब कंट्रीज पाकिस्तान के प्रति ज़्यादा इंक्लाइंड थे और इंडिया को एक डाउट के नज़रिए से देखते थे कि मुस्लिम्स की ट्रीटमेंट इंडिया में ठीक नहीं होती है। लेकिन ओमान काफ़ी पहले से इंडिया के साथ अच्छे रिलेशंस मेंटेन करने का पक्षधर रहा है। ओमान ने हमेशा अपने रास्ते इंडियंस के लिए और इंडिया के लिए खुले रखे। इसके अलावा ओमान की इंपॉर्टेंस देखिए आप, वैसे ये जो वेस्ट एशिया का रीजन है ना, हमेशा इनस्टेबल रहता है। जैसे येमेन में देख लीजिए आप, येमेन में युद्ध चल रहा था कुछ समय पहले तक, प्रोक्सी वार चल रहा था सऊदी अरेबिया और ईरान के बीच में। और वेस्ट एशिया में कुछ कुछ होता रहता है, इराक में ईरान कई बार टेंशन्स में रहता है यूएस के साथ। लेकिन ओमान जो है, आर्टिकल में कहा जाता है आइलैंड ऑफ पीस है। ओमान की कभी किसी किसी देश के साथ लड़ाई नहीं होती, शांति वाला देश है जो बल्कि दूसरे देशों के बीच जब लड़ाई होती है तो मीडिएशन करवाता है, टेंशन्स को कम करने की कोशिश करता है। और अपनी अप्रोच में ना ओमान न्यूट्रल है, मतलब ना तो चाइना की साइड है, ना यूएसए की साइड है, ना किसी की साइड है, अपनी अप्रोच में न्यूट्रल रहता है। जैसे कुछ समय पहले तक ना सऊदी अरेबिया और ईरान के बीच में बहुत ज़्यादा टेंशन्स थी, तो ना ओमान ने अपने रिलेशंस को बैलेंस किया। सऊदी अरेबिया और यूएई ये एक तरफ, ईरान दूसरी तरफ। इवन जो ये स्ट्रेट है ना, स्ट्रेट ऑफ होर्मुज, इसको बंद करने की बात कई बार ईरान करता है कि हम यहां से शिप्स नहीं जाने देंगे, बट ओमान ने कहा कि नहीं, ये स्ट्रेट ऑफ होर्मुज हम बंद नहीं करेंगे, यहां से बहुत से शिप्स गुजरते हैं। मना कर दिया साफ साफ ओमान ने। 2019 में यहां पे बहुत बड़े क्राइसिस पैदा हो गए थे पर्शियन गल्फ में, इस रीजन में। मैं ये मिटा देता हूं आपके लिए। इस रीजन में बहुत क्राइसिस पैदा हो गए थे ईरान और यूएसए के बीच। तो उस समय ओमान ने टेंशन्स को कम करने का काम किया था। ओमान ने यूएसए और ईरान दोनों से बात की कि भैया यहाँ पे मत लड़िए, यहाँ पे इंस्टेबिलिटी मत आने दीजिए। इसके अलावा देखो गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल, जिसमें ये सारे देश आते हैं, यूएई, सऊदी अरेबिया, इन्होंने ना कतर के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस खत्म कर दिए थे क्योंकि कतर ईरान का साथ दे रहा था। लेकिन उस समय ओमान ने गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के स्टैंड को मानने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि हम कतर के साथ में डिप्लोमेटिक रिलेशंस पूरी तरह से खत्म नहीं करेंगे। समझ गए। इसके अलावा अब्राहम एकॉर्ड तो देखो बहुत लेट साइन हुआ है इजराइल का यूएई के साथ में, बहरीन के साथ में। मतलब यूएई बहरीन ने इजराइल के साथ रिश्ते नॉर्मलाइज काफी लेट किए सितंबर 2020 में, लेकिन उससे पहले ही अक्टूबर 2018 में इजराइल के प्रधानमंत्री ने ओमान में विजिट किया था। इंडिया ओमान की बात करें, दोनों के बीच में ना स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप साइन हुई थी नवंबर 2018 में, ओ सॉरी 8 में। उस समय प्रधानमंत्री थे डॉक्टर मनमोहन सिंह, वो गए थे ओमान की यात्रा पर। ओमान इंडिया के लिए कितना खास है इसी से पता लगता है कि जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी इस बार इंडिया के पास थी। इंडिया ने कुछ दूसरे देशों को एज ए गेस्ट इनवाइट किया था, उसमें ओमान भी था। ये ऐसा होता है ना कि घर में कुछ फंक्शन है, बर्थडे वगैरह है, तो आस पड़ोस के लोगों को भी इनवाइट कर लिया जाता है कि आप भी आ जाओ, आप पड़ोसी हो हमारे। तो वैसा ही है, इंडिया में फंक्शन था जी ट्वेंटी का, तो इंडिया ने अपने मित्र देशों को बुला लिया कि भैया आप भी आ जाओ, ये बड़ा फंक्शन है हमारे देश में। इसके बाद next point, defence and security engagement को लेके एमओयू साइन हुआ था दोनों देशों के बीच में 2005 में। ओमान देखो पहला गल्फ कंट्री है जिसके साथ इंडिया तीनों डोमेन में एक्सरसाइज करता है। नेवल एक्सरसाइज होती है, एयरफोर्स की एक्सरसाइज होती है, आर्मी वाली एक्सरसाइज भी होती है, तीनों तरह की ज्वाइंट एक्सरसाइज होती है। 2012-2013 के बाद से ही Indian naval ships Gulf of Oman में ड्यूटी पर रहते हैं ताकि यहां पे जो पायरेट्स हैं ना वो शिप्स को लूट ना सकें। तो पायरेसी को रोकने के लिए इंडिया यहां पे गल्फ ऑफ ओमान में ऑपरेशंस लाता है। ओमान इंडिया को इजाजत देता है कि इंडिया के जो मिलिट्री एयरक्राफ्ट है ना वो ओमान के एयर स्पेस से उड़ सकते हैं और इवन लैंड भी कर सकते हैं। अगर कोई चीज़ चाहिए लॉजिस्टिक्स के लिए, कोई फ्यूल वगैरह चाहिए तो लैंड भी कर सकते हैं इंडिया के मिलिट्री एयरक्राफ्ट। वैसे ओमान में ना एक हमारा पोर्ट भी है, दुकम पोर्ट। जो दुकम पोर्ट है ना, यहाँ पर हमारे शिप्स आ सकते हैं। कुछ लोडिंग करनी है, अनलोडिंग करनी है, कोई दूसरी लॉजिस्टिक्स फैसिलिटीज़ को अवेल करना है, इन सारे ऑपरेशंस के लिए यहाँ पे हमारा पोर्ट है दुकम पोर्ट। अब आपको भी पता है, देखो ये पोर्ट जो है वो मिलिट्री यूज के लिए भी यूज होते हैं, कई चीज़ें साफ साफ नहीं बोली जाती हैं। बायलेटरल ट्रेड की अगर बात करें, इंडिया ओमान के बीच में 12.38 बिलियन डॉलर्स का बायलेटरल ट्रेड है 2022-23 में। बहुत सारी इंडिया और ओमान की कंपनीज ने मिलकर जॉइंट वेंचर इस्टेब्लिश किया है और इन्वेस्टमेंट की है ओमान में ऑलमोस्ट 7.5 बिलियन डॉलर्स की। इसके बाद इंडिया देखो ओमान के लिए ना, ओमान के क्रूड ऑयल का दूसरे नंबर पे सबसे बड़ा खरीदार है। ओमान का सबसे ज़्यादा तेल परचेज करता है चाइना और दूसरा नंबर आता है इंडिया का। अक्टूबर 2022 में इंडिया और ओमान ने मिलके ओमान में डेबिट कार्ड को लॉन्च किया, रुपे डेबिट कार्ड को। तो इंडिया की जो हसरत है डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर को प्रमोट करने की वर्ल्ड में, उस दिशा में इंडिया आगे बढ़ा ये लॉन्च करके।
इसके बाद देखो लास्ट में कुछ और जनरल पॉइंट्स हैं, जैसे प्रधानमंत्री मोदी ने विजिट किया था उस समय स्पेस कोऑपरेशन को लेकर एमओयू साइन हुआ किया था। इंडिया स्पेस के क्षेत्र में काफी पावरफुल है। इसके अलावा पॉसिबिलिटी है दोनों मिलकर रेयर अर्थ मेटल्स को एक्सप्लोर कर एक्सप्लोर करें, इससे दोनों देशों के बीच में पार्टनरशिप को और मजबूत किया जा सकता है। कॉरिडोर कौन से वाला, India Middle East Europe connectivity corridor, जो कि देखो प्रपोज किया गया था कुछ ही समय पहले। इसको इंप्लीमेंट करने में ओमान का एक बड़ा रोल हो सकता है। वैसे देखो एक और प्राइवेट फर्म्स का कंसोर्टियम है SEZ, South Asia Gas Enterprise. इन्होंने एक चीज प्रपोज की थी कि ओमान और इंडिया के बीच में ये अंडर सी पाइपलाइन इस्टेब्लिश की जाए। वैसे देखो ये वाला जो कॉरिडोर है ना, India Middle East Europe connectivity corridor, इसमें भी अंडर सी केबल की बात की गई है। तो दोनों प्रोजेक्ट्स के बीच में कन्वर्जेंस इस्टेब्लिश हो सकता है, दोनों प्रोजेक्ट्स मिल के भी इंप्लीमेंट हो सकते हैं, उम्मीद है। लास्ट में देखो जनरल पॉइंट ये है, वेस्ट एशिया इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से इंडिया इतना ज़्यादा एनर्जी इंपोर्ट करता है, हमारे भारतीय मूल के लाखों लोग यहाँ पर रहते हैं, तो वेस्ट एशिया ओवरऑल इंडिया के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ओमान के साथ तो रिश्ते इंडिया के हमेशा से अच्छे रहे हैं, तो ओमान इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट मित्र देश है अपने वेस्ट एशिया में इंटरेस्ट को परस्यू करने के लिए। तो ये पूरा आर्टिकल हमने India Oman Relations से संबंधित डिस्कस किया। इसके बाद अगला आर्टिकल देखो Vijya Diwas से संबंधित है। आज 16 दिसंबर है, आज ही के दिन 1971 के वार में पाकिस्तान के तिरानवे हजार सोल्जर्स ने इंडिया की आर्मी के सामने सरेंडर कर दिया था और एक अलग से देश का निर्माण हुआ था जिसका नाम है बांग्लादेश। ये पूरी जो कहानी है बांग्लादेश वार की, ना सिर्फ एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी ने इस पे क्वेश्चन पूछा है, बल्कि इंटरेस्टिंग भी है। तो एक बार आप ये कहानी सुनिए, क्यों वार हुआ 1971 का, इंडिया ने कितनी खूबसूरती के साथ ये वार जीता, पूरी कहानी आप समझिए। देखो, जब इंडिया और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था तो उस समय जो पाकिस्तान बना वो दो पार्ट्स में बना, बीच में इंडिया, ये वेस्ट पाकिस्तान, और ईस्ट में ये इतना हिस्सा ईस्ट पाकिस्तान, ये है आज का बांग्लादेश। और पाकिस्तान के इन दोनों पार्ट्स के बीच में था इंडिया। जब देखो पाकिस्तान अलग हुआ इंडिया से 1947 में, उसके बाद पाकिस्तान की गवर्नेंस में ईस्टर्न पाकिस्तान को प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल सका। इवन कुछ एक्सपर्ट्स का यह भी कहना था कि ईस्टर्न पाकिस्तान पहले कॉलोनी हुआ करता था ब्रिटिशर्स की, और इवन पाकिस्तान बनने के बाद ईस्टर्न पाकिस्तान कॉलोनी बन गया वेस्ट पाकिस्तान की।
जूट प्रोडक्शन काफी ज्यादा होती है ईस्ट पाकिस्तान में, आज के बांग्लादेश में, लेकिन जो ज्यादा जूट प्रोडक्शन होती थी उसका इस्तेमाल किया जाता पाकिस्तान की सरकार के द्वारा वेपन्स को परचेज करने के लिए। ईस्टर्न पाकिस्तान में बंगाली लैंग्वेज का इस्तेमाल ज्यादा किया जाता था, बट पाकिस्तान की सरकार ने यानी फेडरल गवर्नमेंट ने उर्दू को देश की ऑफिशियल लैंग्वेज डिक्लेयर कर दिया। इसके अलावा देखो और बहुत सारे रीजंस थे जिसकी वजह से ईस्टर्न पाकिस्तान के लोगों की भावनाएं आहत हुई। जैसे फेमीन आया ईस्टर्न पाकिस्तान में, लेकिन पाकिस्तान की फेडरल गवर्नमेंट ने ज्यादा प्रयास नहीं किए, ज्यादा रिलीफ एफर्ट्स नहीं लगाए लोगों को राहत पहुंचाने के लिए। देखो यही आरोप तो ब्रिटिशर्स पर लगता था ना कि जब ब्रिटिशर्स रूल कर रहे थे, अरे भाई फेमीन आया है, आप प्रयास तो करो लोगों को राहत पहुंचाने के लिए, लेकिन ब्रिटिशर्स कुछ करते नहीं थे। 1943 में बंगाल में इतना जबरदस्त फेमीन आया था, कुछ नहीं किया अंग्रेजों ने। अगर ढंग से ये काम करते तो बहुत लोगों की जान बचाई जा सकती थी। यही आरोप लगे ईस्टर्न पाकिस्तान के लोगों की तरफ से पाकिस्तान के निर्माण के बाद कि हमारे यहाँ पे फेमीन आया, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट ने यानी फेडरल गवर्नमेंट ने कुछ खास किया ही नहीं राहत पहुंचाने के लिए। तो समझ गए, मतलब कहने का ये है कि पाकिस्तान बनने के बाद पाकिस्तान के जो दो हिस्से थे ना, west Pakistan, east Pakistan, east Pakistan के लोगों के साथ काफी अन्याय हुआ। इनको लगा कि हमारे कल्चर को इग्नोर किया जा रहा है, हमें प्रॉपर पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल, मिल पा रही है, और जो वेस्टर्न पाकिस्तान के लोग हैं ये ज्यादा डोमिनेट कर रहे हैं हमारे ऊपर। और धीरे धीरे ईस्टर्न पाकिस्तान के लोगों की जो नाराजगी थी वो बढ़ती जा रही थी। उस नाराजगी को एड्रेस करने के लिए उस समय पाकिस्तान के जो रूलर थे, डिक्टेटर याह्या खान, उन्होंने कहा कि हम इलेक्शंस कंडक्ट करवाएंगे। आप देखो हैरानी की बात यह है, 1970 की हम बात कर रहे हैं, पाकिस्तान को बने ऑलमोस्ट 23 साल पूरे हो चुके हैं, लेकिन पाकिस्तान में अभी तक एक भी बार इलेक्शन कंडक्ट नहीं हुए। जबकि देखो इंडिया में 1970 आते आते चार पांच बार इलेक्शन ऑलरेडी कंडक्ट हो चुके थे। इसी से पता लगता है कि डेमोक्रेसी किस प्रकार से मजबूत हुई इंडिया में और पाकिस्तान में किस प्रकार से डेमोक्रेसी शुरुआत से ही पिछड़ गई। मिलिट्री रूलर्स ने अपना रूल इस्टाब्लिश किया पाकिस्तान में। तो बात क्या है? बात यह है ईस्टर्न पाकिस्तान के लोगों की नाराजगी बढ़ती जा रही थी। इस वजह से पाकिस्तान के डिक्टेटर याह्या खान ने कहा कि हम इलेक्शन कंडक्ट करवाएंगे। अब इलेक्शंस में देखो दो लीडर्स आमने सामने थे, ईस्टर्न पाकिस्तान की तरफ से थे शेख मुजीबुर रहमान। शेख हसीना जो आज के समय में बांग्लादेश की प्रधानमंत्री है ना, उनके पिताजी, ये ईस्टर्न पाकिस्तान को ऑटोनॉमी देने की बात काफी जोर शोर से उठा रहे थे। यानी ईस्टर्न पाकिस्तान में जो एक मूवमेंट चल रही थी कि ईस्टर्न पाकिस्तान को ऑटोनॉमी दी जाए, ईस्टर्न पाकिस्तान के कल्चर की रिस्पेक्ट होनी चाहिए, प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन दी जाए हर तरह की इकोनॉमी में, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन, तो इस मूवमेंट को लीड किया जा रहा था शेख मुजीबुर रहमान के द्वारा। जबकि इलेक्शन में इनके सामने थे वेस्टर्न पाकिस्तान से जुल्फिकार अली भुट्टो। ये बेनजीर भुट्टो के पिताजी हैं और बिलावल भुट्टो के दादा हैं। इसके साथ साथ शाहनवाज भुट्टो के ये बेटे थे जुल्फिकार अली भुट्टो। अच्छा, आप एक बात बताइए कि शाहनवाज भुट्टो के बारे में हमने कब डिस्कस किया था, बताइए, पता लगेगा कि आपकी यादाश्त कितनी तेज है। देखो, जब हम जूनागढ़ के इंडिया में इंटीग्रेशन की बात डिस्कस कर रहे थे तो उस समय शाहनवाज भुट्टो के बारे में हमने डिस्कस किया था। तो इशू अभी तक आप समझ गए ना, ईस्टर्न पाकिस्तान के लोग नाराज, याह्या खान डिक्टेटर, उन्होंने ईस्टर्न पाकिस्तान की एस्पायरेशंस को शांत करने के लिए बोला कि ठीक है मैं इलेक्शन कंडक्ट करवाता हूं। इलेक्शन मेनली दो लीडर्स के द्वारा लड़ा जा रहा है, एक तरफ है जुल्फिकार अली भुट्टो, वो वेस्टर्न पाकिस्तान से, दूसरी तरफ है ईस्टर्न पाकिस्तान के मुजीबुर उर रहमान। और इलेक्शन रिजल्ट आता है शेख मुजीबुर रहमान के पक्ष में। इन्होंने देखो उस इलेक्शन में 167 सीट्स जीती थी out of 169 seats of eastern Pakistan, जबकि जुल्फिकार अली भुट्टो इन्होंने वेस्टर्न पाकिस्तान की 144 सीट्स में से 88 सीट्स पर कब्जा किया था। तो कायदे से शेख मुजीबुर रहमान को सत्ता मिलनी चाहिए थी, लेकिन इलेक्शन के रिजल्ट को मानने से इनकार कर दिया गया याह्या खान के द्वारा। याह्या खान जो उस समय पाकिस्तान के रूलर थे, डिक्टेटर थे, इनको लगता था कि शेख मुजीबुर रहमान और जुल्फिकार अली भुट्टो दोनों मिलकर षड्यंत्र कर रहे हैं। याह्या खान ने दोनों को गिरफ्तार करने का आदेश दे दिया। शेख मुजीबुर रहमान को वेस्टर्न पाकिस्तान में किसी सीक्रेट प्लेस पर बंद कर दिया गया, यानी किसी ऐसी जगह पर बंद कर दिया गया जिसके बारे में किसी को नहीं बताया गया। लेकिन देखो जैस, जब जैसे ही ऐसा हुआ, ईस्टर्न पाकिस्तान के लोग भड़क गए, क्योंकि उनके लीडर को पाकिस्तान की सरकार के द्वारा वेस्टर्न पाकिस्तान में किसी अज्ञात प्लेस पर बंद कर दिया गया है। तो ईस्टर्न पाकिस्तान में दंगे स्टार्ट हो गए, यानी आज का जो बांग्लादेश है वहां पे सिचुएशन काफी ज्यादा खराब हो गई।
बिल्डिंग्स को आग लगाया गया। अब कायदे से तो देखो इलेक्शन के रिजल्ट के अनुसार शेख मुजीबुर रहमान को सत्ता में आना चाहिए था, बट उनको जेल में डाल दिया गया। तो इसके बाद शेख मुजीबुर रहमान के समर्थकों ने एक गवर्नमेंट इन एक्साइल इस्टाब्लिश की, मतलब प्रोविजनल गवर्नमेंट इस्टाब्लिश की गई थी। पाकिस्तान की सरकार के द्वारा ऐसा दिखाने की कोशिश की गई कि सिविल वार देश में स्टार्ट हो गया है, बट देखो एक्चुअल में ये सिविल वार नहीं था। एक तरफा पाकिस्तान की आर्मी ने एक ऑपरेशन लॉन्च किया ईस्टर्न पाकिस्तान में। उस ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन सर्चलाइट। इस ऑपरेशन के अंतर्गत मकसद वैसे इस ऑपरेशन का यह था बंगाली नेशनल मूवमेंट को दबाना, बट देखो इस ऑपरेशन को कंडक्ट करने के दौरान पाकिस्तान की मिलिट्री ने हद अत्याचार किए। मतलब जितने भी गंदी एट्रोसिटी आप सोच सकते हो, रेप्स, जिंदा जलाना, पूरे के पूरे गांव को जलाना, हर प्रकार के अत्याचार पाकिस्तान की मिलिट्री के द्वारा किए गए इस सो कॉल्ड ऑपरेशन सर्चलाइट के दौरान। मकसद वैसे ये था इस ऑपरेशन का कि बंगाली नेशनल मूवमेंट को दबाना। ये पूरी तरह से जीनोसाइड था, सिविल वार नहीं था। जीनोसाइड मतलब नरसंहार। बड़ी संख्या में बंगालियों को मारा गया था पाकिस्तान की मिलिट्री के द्वारा। वन साइडेड वार था, लोग मारे जा रहे थे, रेप्स किए जा रहे थे, बहुत अत्याचार हुए। अब देखो जब बांग्लादेश में लोगों पर इतना ज्यादा अत्याचार होना स्टार्ट किया तो इसका नतीजा क्या निकलेगा? अब लोग तो देखो अपनी जान बचाने के लिए भागेंगे ना, तो नतीजा ये निकला कि उस समय के ईस्टर्न पाकिस्तान से बहुत सारे लोग भागकर इंडिया में आने लगे अपनी जान बचाने के लिए, क्योंकि वहां पर पाकिस्तान की मिलिट्री मार रही है, भागकर इंडिया में आएंगे तो जान बच जाएगी। तो बड़ी संख्या में रिफ्यूजीज इंडिया में आने लगे। और इंडिया की देखो रिफ्यूजीज के मामले में पॉलिसी हमेशा से लिबरल रही है। श्रीलंका से बहुत सारे रिफ्यूजीज इंडिया में आए, हालांकि बाद में आए थे जब श्रीलंका में सिविल वार चला। 1980 से श्रीलंका से रिफ्यूजीज का आना स्टार्ट हुआ था। पाकिस्तान से रिफ्यूजीज इंडिया में आए, तिब्बत से रिफ्यूजीज इंडिया में आए। रिफ्यूजीज के मामले में इंडिया की पॉलिसी हमेशा से लिबरल रही है। तो जब पाकिस्तान की मिलिट्री अत्याचार कर रही थी बांग्लादेश के लोगों के ऊपर, यानी ईस्टर्न पाकिस्तान के लोगों के ऊपर, तो 10 लाख रिफ्यूजीज इंडिया में आ चुके थे अपनी जान बचाने के लिए। कैंप्स इस्टाब्लिश किए गए थे इवन मध्य प्रदेश और उड़ीसा तक। सोच के देखिए, वेस्ट बंगाल में कैंप इस्टाब्लिश होते हैं रिफ्यूजीज के लिए, माना नजदीक है, लेकिन मध्य प्रदेश और उड़ीसा तक कैंप इस्टाब्लिश हुए। इतनी बड़ी संख्या में रिफ्यूजीज बांग्लादेश से, यानी उस समय के ईस्टर्न पाकिस्तान से इंडिया में आए।
लेकिन देखो, अब रिफ्यूजीज का जो बर्डन है वो तो देश की इकोनॉमी पर पड़ेगा ना। ऐसा तो है नहीं कि इंडिया उस समय बहुत ज़्यादा डेवलप कंट्री था, इंडिया भी डेवलपिंग कंट्री था। एक करोड़ रिफ्यूजी अगर आपके देश में आएंगे, कोई काम नहीं करेंगे, तो उनको खाने पिलाने का सारा जो बोझ है किस पे आएगा? सरकार पे आएगा। इतनी बड़ी संख्या में रिफ्यूजीज को खाना पिलाना, और इवन कई रिफ्यूजीज तो ऐसे भी होते हैं, आपको पता है, क्रिमिनल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होते हैं, तो सोसाइटी का जो ताना बुना है, मतलब स्टेबिलिटी है, वो भी प्रभावित होती है रिफ्यूजीज की वजह से। तो कहने का मतलब ये है, अत्याचार पाकिस्तान की मिलिट्री कर रही थी बांग्लादेश के लोगों के ऊपर, इंपैक्ट इंडिया पर भी पड़ रहा था। क्यों? क्योंकि इंडिया में बड़ी संख्या में भागकर लोग आ रहे थे पाकिस्तान की मिलिट्री के अत्याचार से बचने के लिए। लेकिन देखो, इंडिया पर इंपैक्ट पड़ने के बावजूद इंडिया ने शुरुआत में कुछ एक्शन नहीं लिया। इंडिया ने सिर्फ पाकिस्तान को यह बोला कि भाई आपका ये इंटरनल मैटर है, आप सुलझा लीजिए, सॉर्ट आउट कर लीजिए अपने आप से, लेकिन रिफ्यूजीज इंडिया में ना आने पाए। इतनी बड़ी संख्या में लोग हमारे यहाँ पर आ रहे हैं, हमारे जो इंटरेस्ट हैं वो कॉम्प्रोमाइज हो रही हैं, तो आप अपने इशू जल्दी से सुलझाइए और रिफ्यूजीज, ताकि रिफ्यूजीज का भारत में आना रुके। ये बात इंडिया ने पाकिस्तान को बोली। लेकिन पाकिस्तान ने इंडिया पर आरोप लगाया कि इंडिया इजराइल के साथ मिलकर बांग्लादेश में, यानी उस समय के ईस्टर्न पाकिस्तान में इंटरफेयर कर रहा है। इंडिया ने कहा नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। उसके बाद देखो, रा यानी रिसर्च एनालिसिस विंग, जो इंडिया की खुफिया एजेंसी है, रा देखो 1962 चाइना के साथ जो हार हुई थी उसके बाद इस्टाब्लिश की गई थी ताकि इंटेलिजेंस एकत्रित की जा सके। चाइना में क्या चल रहा है इंडिया को लेके, इसकी जानकारी इंडिया की सरकार को नहीं थी। युद्ध स्टार्ट हो गया, उसकी भी जानकारी सरकार को नहीं थी। तो लगा एक ऐसी एजेंसी होनी चाहिए जो हमें खुफिया जानकारी दे कि दूसरा देश क्या कर रहा है। तो देखो, रा चाइना वार के बाद इस्टाब्लिश हुई थी और रा ने जानकारी दी कि पाकिस्तान जो है बड़ी संख्या में वेपन्स इकट्ठा कर रहा है। और उस समय देखो, पाकिस्तान और चाइना की जो दोस्ती थी वो भी परवान चढ़ रही थी, मतलब गहरी हो रही थी इनके बीच की दोस्ती। क्यों? बहुत सारे रीजंस। सबसे सिंपल रीजन, दुश्मन का दुश्मन दोस्त। चाइना का भी दुश्मन इंडिया, पाकिस्तान का भी दुश्मन इंडिया, तो दोनों का दुश्मन सेम, इसलिए दोनों आपस में दोस्त। 1960s में देखो, पाकिस्तान ने चाइना को शक्सगाम वैली दे दिया। ये वैली जम्मू एंड कश्मीर में आती है, स्ट्रेटेजिकली काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट। और इंडिया को यह भी डाउट था कहीं 1965 की तरह पाकिस्तान फिर से इंडिया के साथ वार ना स्टार्ट कर दे।
इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद देखो ईस्टर्न पाकिस्तान में एक ऑर्गेनाइजेशन थी मुक्ति बाहिनी। बांग्लादेश को पाकिस्तान से लिबरेट करवाने के लिए ये आर्म्ड ऑर्गेनाइजेशन थी जो कि पाकिस्तान की आर्मी का सामना कर रही थी, पाकिस्तान की आर्मी को हथियारों से जवाब दे रही थी। इंडिया ने क्या किया? इंडिया ने इस ऑर्गेनाइजेशन को वेपन्स देने स्टार्ट किए, इस ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स को ट्रेनिंग देनी स्टार्ट की। शुरुआत में देखो बीएसएफ के द्वारा ट्रेनिंग और वेपन्स दिए गए थे, दूसरे लॉजिस्टिक्स प्रोवाइड किए गए थे इस मुक्ति बाहिनी ऑर्गेनाइजेशन को। लेकिन बाद में आर्मी ने मुक्ति बाहिनी को ट्रेन करना स्टार्ट किया, इनको मिलिट्री टैक्टिक्स सिखाना स्टार्ट किया। लेकिन देखो इंटरफेयर डायरेक्टली अभी भी इंडिया ने नहीं किया था। हमारे जो कैबिनेट मिनिस्टर्स थे वो दुनिया भर के देशों में जा रहे थे और ये दिखा रहे थे कि देखो पाकिस्तान किस प्रकार से अपने ही लोगों के ऊपर अत्याचार कर रहा है, लेकिन इसका खामियाजा इंडिया को भी भुगतना पड़ रहा है क्योंकि इतनी बड़ी संख्या में रिफ्यूजीज इंडिया में आ रहे हैं। तो इंडिया ने, इंडिया के मिनिस्टर्स वेरियस कंट्रीज में गए तो आह्वान यही किया बड़े देशों से कि आप पाकिस्तान को प्रेशराइज कीजिए ताकि पाकिस्तान अपने इस इशू को सुलझाए। देखो इंडिया डायरेक्टली एक्शन इसलिए नहीं लेना चाहता था, उसके भी रीजंस हैं, कई सारे रीजंस हैं। एक तो देखो अप्रैल में टेंशंस क्रिएट होना स्टार्ट हो गई थी इंडिया और पाकिस्तान के बीच। तो यूं कहा जाता है कि अप्रैल में हम तैयार नहीं थे पाकिस्तान के साथ युद्ध लड़ने के लिए। सैम मानेकशॉ उस समय आर्मी चीफ थे, उन्होंने यह सजेस्ट किया था अप्रैल के बाद मानसून आ जाएगा बांग्लादेश में, बांग्लादेश की भूमि काफी ज्यादा दलदली हो जाती है, इसलिए हमें सही समय का इंतजार करना चाहिए पाकिस्तान के साथ युद्ध करने के लिए। सही समय का इंतजार किया गया, जो ये सर्दियों में युद्ध स्टार्ट हुआ और अप्रैल से लेकर दिसंबर के बीच का जो समय था, इस समय का इस्तेमाल किया गया सरकार के द्वारा दुनिया को शो करने के लिए कि देखो हम कुछ नहीं कर रहे हैं, हमारे पास तो बहुत पेशेंस हैं, लेकिन पाकिस्तान पर आप प्रेशर डालिए, वो अपने इशू को सुलझाए। तो पाकिस्तान का जो ये प्रोपेगेंडा था कि इंडिया इंटरफेरेंस कर रहा है, इंडिया इंटरफेरेंस कर रहा है, पाकिस्तान के इस प्रोपेगेंडा का जवाब देना भी सरकार का एक मकसद था। इसीलिए वार काफी देर से इंडिया ने स्टार्ट किया, मतलब पाकिस्तान का जवाब इंडिया ने काफी देर से दिया। अप्रैल में वार हो सकता था बट इंडिया नहीं चाहता था अप्रैल में युद्ध हो। सर्दियों में युद्ध होने का एक फायदा यह भी था ना कि हिमालयाज में बर्फ जम जाएगी, तो चाइना की जो आर्मी है वो हिमालयाज को क्रॉस करके नहीं आ सकेगी, पाकिस्तान को चाइना की मदद नहीं मिल सकेगी।
और देखो, जब रिफ्यूजीज लगातार इंडिया में आ रहे थे और इंडिया बड़े देशों को बोल रहा था कि आप पाकिस्तान पर प्रेशर डालिए, वो इस इशू को सॉर्ट आउट करें, लोगों पर अत्याचार करना बंद करें ताकि रिफ्यूजीज इंडिया में ना आए। जानते हो यूएसए ने इंडिया को क्या बोला? यूएसए ने इंडिया को बोला कि आप रिफ्यूजीज को वापस भेज दीजिए पाकिस्तान में। और इसके जवाब में इंदिरा गांधी ने एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट दी थी। इंदिरा गांधी ने बोला, ओ भाई यूएसए, आप ये बताओ, जब हिटलर ज्यूज के ऊपर अत्याचार कर रहा था और ज्यूज जर्मनी से भागकर दूसरे देशों में जा रहे थे अपनी जान बचाने के लिए, क्या तब भी आप ज्यूज को यूं बोलते कि वापस आप जाइए जर्मनी में? क्या ज्यूज को आप वापस भेजते हिटलर के पास ताकि हिटलर उनके ऊपर अत्याचार कर सके? नहीं। तो इसलिए हम भी रिफ्यूजीज को वापस ईस्टर्न पाकिस्तान में नहीं भेजेंगे क्योंकि वहां पर उनके ऊपर अत्याचार होगा। देखो, यूएसए तो पाकिस्तान का दोस्त था, तो पाकिस्तान के पक्ष में यूएसए को बोलना ही था। इवन चाइना भी पाकिस्तान का दोस्त था, जैसा हमने डिस्कस किया। तो इन तीन देशों की एक एक्सिस इमर्ज होकर आ रही थी, पाकिस्तान, चाइना, यूएसए। आगे हम डिस्कस भी करेंगे। इसी एक्सिस के जवाब में इंडिया को 1971 में यूएसएसआर के साथ फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन करनी पड़ती है। यह अभी आगे आएगा। तो देखो, इंडिया ने बड़े मेजर कंट्रीज को बताया कि यह सीधा सीधा जीनोसाइड किया जा रहा है, नरसंहार किया जा रहा है पाकिस्तान की मिलिट्री के द्वारा बांग्लादेश के लोगों का, यानी ईस्टर्न पाकिस्तान के लोगों का। और गलती सिर्फ ईस्टर्न पाकिस्तान के लोगों की इतनी है कि उन्होंने इलेक्शन के रिजल्ट को इंप्लीमेंट करने की बात कही थी। उनकी उम्मीदें थी कि हाँ इलेक्शन होगा तो हमें प्रॉपर पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन मिलेगा, लेकिन नहीं, इलेक्शन के बाद कोई रिप्रेजेंटेशन उनको नहीं दिया गया, बल्कि ईस्टर्न पाकिस्तान के जो लीडर थे शेख मुजीबुर रहमान, उनको तो जेल में डाल दिया गया। तो क्या गलती है ईस्टर्न पाकिस्तान के लोगों की? ये बात इंडिया ने वर्ल्ड की मेजर कंट्रीज को बताई। अब आप ये स्लाइड देखिए, USA plus China plus Pakistan, इन देशों का सामना करने के लिए इंडिया ने यूएसएसआर के साथ फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन की, क्योंकि इंडिया को एक दोस्त की आवश्यकता थी। इंडिया यूएसएसआर से हथियारों को परचेज कर रहा था। वैसे देखो, यूएसएसआर के हथियार बेस्ट नहीं थे, बट यूएसएसआर जब इंडिया को हथियार देता था तो स्ट्रिंग्स अटैच नहीं करता था, बहुत ज़्यादा कंडीशंस नहीं लगाता था, टेक्नोलॉजी भी दे देता था। तो इसलिए इंडिया यूएसएसआर से काफ़ी हथियार परचेज किया करता था।
समझ गए? तो क्या सिचुएशन थी? एक तरफ ये तीन देश USA plus China plus Pakistan और दूसरी तरफ इंडिया प्लस में यूएसएसआर। और यूएसएसआर और चाइना के बीच में भी उसमें रिलेशन इतने अच्छे नहीं थे। 1960s में बॉर्डर पर फायरिंग भी हुई थी यूएसएसआर और चाइना के बॉर्डर पर, तो इनके बीच में भी टेंशन्स थी। टेंशन्स का एक और रीजन भी था कम्युनिज्म के मॉडल को लेके। चाइना का कम्युनिज्म का मॉडल अलग था और यूएसएसआर में जो कम्युनिज्म का मॉडल था वो अलग था। तो ऐसी सिचुएशन में इंडिया को पता था यूएसए, चाइना और पाकिस्तान की तिगड़ी का अगर सामना करना है तो यूएसएसआर की मदद लेना ठीक रहेगा। इसीलिए 1971 में यूएसएसआर ने इंडिया के साथ फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन की। यूएसएसआर को भी इंडिया की आवश्यकता थी क्योंकि देखो कोल्ड वार चल रहा था, यूएसएसआर को भी अपने दोस्त देशों की आवश्यकता थी और इंडिया की फॉर्म में उन्हें एक अच्छा दोस्त मिल गया था। हथियार इंडिया यूएसएसआर से परचेज कर रहा था, यूएसएसआर को रेवेन्यू मिल रहा था, यूएसएसआर को इंडिया से वीट भी मिल रहा था। तो इन रीजंस के कारण यूएसएसआर ने भी इंडिया के साथ फ्रेंडशिप ट्रीटी को साइन करना उचित समझा। दोनों देशों के बीच फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन हुई 1971 में। वार एक्चुअली कैसे स्टार्ट होता है? देखो, ईस्टर्न बॉर्डर पर पाकिस्तान ने शेलिंग स्टार्ट कर दी। इंडियन आर्मी ने भी जवाब दिया पाकिस्तान की शेलिंग का, और रिफ्यूजीज जो भागकर आ रहे थे ईस्टर्न पाकिस्तान से इंडिया में, उनको कवर फायर दिया गया इंडियन आर्मी के द्वारा, यानी उनको बचाया गया फायरिंग से। बाद में देखो धीरे धीरे ये फुल स्केल वार में कन्वर्ट हो गया, दोनों फ्रंट्स पर युद्ध स्टार्ट हो गया। इंडिया ने दोनों फ्रंट्स पर पाकिस्तान को करारा जवाब दिया। ईस्टर्न पाकिस्तान के अंदर एंटर कर गई इंडिया की आर्मी बांग्लादेश को लिबरेट करवाने के लिए, बांग्लादेश को आजाद करवाने के लिए। ये महीना था दिसंबर का। जानबूझकर जैसा हमने डिस्कस किया कि मानसून के सीजन में इंडिया ने युद्ध स्टार्ट नहीं किया था। पाकिस्तान को यह लग रहा था कि युद्ध अब स्टार्ट हो चुका है तो यूएसए से हमें मदद मिलेगी, चाइना से हमें मदद मिलेगी। देखो यूएसए ने हालांकि अपने सेवंथ फ्लीट का शिप भेजा था पाकिस्तान की मदद करने के लिए, लेकिन जैसे ही पाकिस्तान के सेवंथ फ्लीट का शिप नजदीक पहुंचा बंगाल की खाड़ी के पास, यूएसएसआर ने भी अपना एक शिप रवाना कर दिया था कि अगर यूएसए इन्वॉल्व होगा इंडिया पाकिस्तान वार में तो हम भी इन्वॉल्व होंगे इंडिया पाकिस्तान वार में। तो यूएसए को डर लग गया। यूएसए को लगा अगर इंडिया पाकिस्तान वार में यूएसए इन्वॉल्व होता है तो हमारी डायरेक्ट लड़ाई स्टार्ट हो जाएगी यूएसएसआर के साथ, ये हम अफोर्ड नहीं कर सकते। इसलिए यूएसए का शिप आ तो गया था बंगाल की खाड़ी के पास, लेकिन यूएसए के शिप ने डायरेक्टली पार्टिसिपेट नहीं किया इंडिया पाकिस्तान वार में। वैसे भी यूएसए उस समय वियतनाम वार में फंसा हुआ था।
तो यूएसए ने ज़्यादा बर्डन लिया नहीं। और देखो, जब इंडिया की आर्मी ने एंटर किया ईस्टर्न पाकिस्तान में बांग्लादेश को आज़ाद करवाने के लिए, तो इंडिया की आर्मी का बहुत स्वागत किया गया लोकल लोगों के द्वारा। उनको लगता था, जो कि सच भी था, कि इंडिया की जो आर्मी है वो हमारी मदद के लिए आई है। तो इंडिया की आर्मी का जगह जगह स्वागत होने लगा। प्रोविजनल गवर्नमेंट इस्टेब्लिश की गई, जिसको लीड किया गया सैयद नजरुल इस्लाम के द्वारा, क्योंकि शेख मुजीबुर रहमान ये तो जेल में थे ना, अज्ञात प्लेस पे। तो सैयद नजरुल इस्लाम की लीडरशिप में एक प्रोविजनल गवर्नमेंट को इस्टेब्लिश किया गया बांग्लादेश के लिए। युद्ध देखो चल ही रहा था। जो जनरल जैकब थे ये अपने इंटरव्यू में बताते हैं, जब इंडिया और पाकिस्तान के बीच युद्ध चल रहा था और हम थे ईस्टर्न पाकिस्तान के अंदर ढाका के नजदीक, जहां पर पाकिस्तान की आर्मी का रीजनल हेडक्वार्टर था। बार बार फोन आ रहे थे हमें कि आप जल्दी से बांग्लादेश को लिबरेट करवाइए, जल्दी से कुछ एक्शन लीजिए, अदरवाइज सीज फायर साइन हो जाएगा 1948 की तरह। तो जनरल जैकब बताते हैं, मुझे बहुत बार बार फोन आ रहे थे, जल्दी आप कुछ कीजिए, अदरवाइज सीज फायर साइन हो जाएगा, हम कुछ नहीं कर सकेंगे। तो जनरल जैकब पहुंचे पाकिस्तान आर्मी के रीजनल हेडक्वार्टर में, जो कि था ढाका में। जनरल जैकब ने सीधा सरेंडर का जो लेटर था, मतलब सरेंडर का जो प्रपोजल था, सीधा रख दिया पाकिस्तानी जनरल की टेबल पर और बोला, बोले कि आपके पास 30 मिनट्स का समय है, अगर आप सरेंडर कर देते हो तो हम आपकी मदद करेंगे, हम आपको बचाएंगे लोकल लोगों से। क्योंकि देखो लोकल लोगों में तो नाराजगी इतनी ज्यादा थी कि उनके हाथ में अगर पाकिस्तानी आर्मी का कोई सोल्जर लग जाता तो उन्हें वो जिंदा छोड़ने के लिए तैयार नहीं थे, और पाकिस्तानी मिलिट्री का मोराल बहुत ज्यादा डाउन था। तो इंडियन आर्मी के जनरल जैकब ने प्रपोजल दिया पाकिस्तानी आर्मी के जनरल को कि 30 मिनट्स हैं, आप या तो ये लेटर एक्सेप्ट कर लीजिए, अदरवाइज युद्ध के लिए आप तैयार रहिए और लोकल लोगों के प्रकोप को सहने के लिए आप तैयार रहिए। वैसे देखो एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि ढाका सिटी में पाकिस्तान के हालांकि छब्बीस सताईस हजार सोल्जर थे और पूरे ईस्टर्न पाकिस्तान में नब्बे हजार सोल्जर थे, और ढाका के करीब इंडियन आर्मी के सिर्फ तीन हजार सोल्जर थे। लेकिन पाकिस्तानी आर्मी के जनरल को पता नहीं था ये बात कि इंडिया की आर्मी के इतने कम सोल्जर हैं अभी ढाका के आसपास। पाकिस्तानी जनरल को यह लगा कि जैसे इंडिया आर्मी ने पूरी तरह से घेर लिया है ढाका सिटी को और बचने का कोई सोर्स नहीं है, जबकि इतने सोल्जर अभी इंडियन आर्मी के थे नहीं, वो बात अलग है, रीइंफोर्समेंट आने वाली थी, बट लैक ऑफ इंफॉर्मेशन थी पाकिस्तानी जनरल के पास। और 30 मिनट के बाद उन्होंने प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया, सरेंडर को तैयार हो गए पाकिस्तानी जनरल।
वर्ल्ड में देखो ये पहली बार हुआ था कि नब्बे हजार सोल्जर्स ने एक साथ सरेंडर किया हो और इसी के साथ एक नए देश का निर्माण होता है बांग्लादेश। अब देखो काफी बार ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि इंडिया ये वार क्यों जीत सका। काफी सारे रीजंस हैं। सिंपल से इंडिया की आर्मी पाकिस्तान के कंपैरिजन में सुपीरियर थी। रिसर्च एंड एनालिसिस विंग ये जो एजेंसी इस्टेब्लिश की गई थी 1962 वार के बाद, इस एजेंसी ने अच्छा का-, काम किया पाकिस्तान से इंफॉर्मेशन निकालने के लिए। पाकिस्तान की आर्मी का मोराल काफ़ी डाउन था क्योंकि पाकिस्तान की आर्मी अपने ही लोगों से लड़ रही थी। नेक्स्ट पॉइंट, मुक्ति बाहिनी सभी रूट से अवेयर थी। मुक्ति बाहिनी जो आर्म्ड ऑर्गेनाइजेशन थी बांग्लादेश की, बांग्लादेश को आज़ाद करवाने के लिए, इस ऑर्गेनाइजेशन को देखो लोकल रूट्स का पता था। इंडियन मिलिट्री के द्वारा इस ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स को ट्रेनिंग दी गई थी, तो इस ऑर्गेनाइजेशन ने भी इंडियन मिलिट्री की काफ़ी मदद की। नेक्स्ट, ना तो यूएसए ना ही चाइना ने पाकिस्तान को डायरेक्टली सपोर्ट किया इस वार में, जबकि यूएसएसआर ने इंडिया के एफर्ट्स को पूरा सपोर्ट किया। नेक्स्ट पॉइंट, कंट्री देखो काफ़ी यूनिफाई था इस वार के दौरान। इंडिया के लोगों की जो भावनाएं थी, इमोशंस थे, वो बांग्लादेश के लोगों के साथ थे। नेक्स्ट पॉइंट, इंदिरा गांधी की लीडरशिप काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी। रिचर्ड निक्सन जो यूएसए के प्रेसिडेंट थे, उन्होंने इंदिरा गांधी को प्रेशराइज करने की कोशिश की कि आप युद्ध को रोक दीजिए, लेकिन इंदिरा गांधी ने रिचर्ड निक्सन यानी यूएसए के राष्ट्रपति की नहीं सुनी। इंडिया तभी रुका जब ये युद्ध जीत गया। अब इसके बाद होता है शिमला एग्रीमेंट। देखो इंडिया ये युद्ध जीत चुका है, नब्बे हजार सैनिक अभी फिलहाल इंडिया में हैं, उनको खिलाया पिलाया जा रहा है इंडिया के द्वारा। इंडिया की इकोनॉमी पर असर पड़ रहा है इन नब्बे हजार सैनिकों को खिलाने पिलाने में, और बांग्लादेश को अभी तक पाकिस्तान ने रिकॉग्नाइज नहीं किया है। आगे भी इंडिया को खतरा है कि पाकिस्तान जो है फिर से युद्ध की कोशिश कर सकता है या फिर इंटरनेशनल एक्टर्स को इन्वॉल्व कर सकता है इंडिया पाकिस्तान डिस्प्यूट में। तो इन कंडीशंस में, ऐसी सर्कमस्टांसेस में शिमला एग्रीमेंट साइन होता है इंडिया और पाकिस्तान के बीच। यूएसएसआर भी चाहता था कि इंडिया अब एग्रीमेंट साइन कर ले पाकिस्तान के साथ। यूएसए ने भी हमें एड भेजनी बिल्कुल बंद कर दी थी। हालांकि पहले यूएसए इस इशू को सिक्योरिटी काउंसिल में लेके गया था, बट यूएसएसआर ने वीटो का इस्तेमाल कर लिया था। और बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस का भी दबाव था इंडिया पर कि इंडिया जल्द से जल्द अब एग्रीमेंट साइन कर ले। तो पाकिस्तान की तरफ से जुल्फिकार अली भुट्टो शिमला में आए, इंदिरा गांधी और जुल्फिकार अली भुट्टो के बीच में बातचीत हुई, शिमला एग्रीमेंट साइन हुआ। वैसे देखो उस समय फेमस डिप्लोमेट थे डी पी धार, ये कश्मीर के थे। इन्होंने पूरा जोर लगाया था कि अभी पाकिस्तान की मुंडी जो है वो इंडिया के हाथ में है, नब्बे हजार सैनिक इंडिया के पास में है, क्यों ना मजबूर किया जाए पाकिस्तान को सारे मसले सुलझाने के लिए, सबसे इंपॉर्टेंट कश्मीर का मसला।
लेकिन देखो जुल्फिकार अली भुट्टो ने एक बात ये बोली इंदिरा गांधी को, अगर आप चाहते हो कि मैं कश्मीर आपको दे दूं इस एग्रीमेंट में तो फिर मैं वापस पाकिस्तान नहीं जा पाऊंगा। तो इंदिरा गांधी को भी लगा कि अगर प्रैक्टिकल एग्रीमेंट साइन करना है अभी जुल्फिकार अली भुट्टो के साथ तो बाकी मसलों को एक बार छोड़ना होगा। तो जो बातें डिसाइड हुई शिमला एग्रीमेंट में वो इस प्रकार से थी। सबसे पहले तो ताशकंद एग्रीमेंट में जो प्रोमिसेस किए गए थे उनको आगे ले, लेकर जाया जाएगा। दूसरी बात, जो भी मसले हैं इंडिया और पाकिस्तान के बीच वो दोनों देश बायलेटरल ढंग से सोल्व करेंगे, थर्ड पावर्स को नहीं इन्वॉल्व करेंगे अपने बायलेटरल डिस्प्यूट्स में। अब देखो ये तो शिमला एग्रीमेंट फेल हो गया, उसी का सबूत ये है। अब जब भी बात होती है इंडिया और पाकिस्तान के बीच, पाकिस्तान बार बार यूएसए को बोलता है, कभी चाइना को बोलता है मीडिएशन करवाओ इंडिया पाकिस्तान के बीच, कश्मीर इशू पर मीडिएशन करवाओ, बार बार पाकिस्तान दूसरे देशों को बोलता रहता है। तो इसका मतलब तो ये हुआ ना कि पाकिस्तान शिमला एग्रीमेंट को नहीं मानता है, क्योंकि शिमला एग्रीमेंट में तो तय हुआ था कि दूसरे देशों को इन्वॉल्व नहीं किया जाएगा डिस्प्यूट्स में, जबकि पाकिस्तान करता है इन्वॉल्व, यानी पाकिस्तान शिमला एग्रीमेंट को नहीं फॉलो करता। इसके बाद देखो ये भी तय हुआ इस एग्रीमेंट में कि पाकिस्तान बांग्लादेश को रिकॉग्नाइज करेगा और इसके बाद जो टोटल तिरानवे हजार सोल्जर्स थे पाकिस्तान के इंडिया में, उनको इंडिया छोड़ देगा। तो ये सब बातें तय हुई थी शिमला एग्रीमेंट में। काफी बार देखो कंसिक्वेंसेस भी पूछ लिए जाते हैं कि बांग्लादेश वार के कंसिक्वेंसेस क्या निकले, तो कंसिक्वेंसेस तो आप बता सकते हो। जैसे इंदिरा गांधी एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग लीडर बन के उभरी, इंडिया की रिस्पेक्ट फिर से मेजर पावर्स के सामने इंक्रीज हो गई। नेक्स्ट, इंडिया की इकोनॉमिक सिचुएशन खराब हो गई क्योंकि युद्ध में काफी खर्चा हुआ था। नेक्स्ट, इंडिया के सेकुलरिज्म के मॉडल की जीत हुई क्योंकि इंडिया के मुस्लिम्स को पता लगा कि पाकिस्तान के जो मुस्लिम्स हैं वो भी पाकिस्तान में खुश नहीं हैं। तो ये जो थ्योरी थी कि मुस्लिम्स के लिए अलग से देश पाकिस्तान, वहां पर मुस्लिम्स खुश रहेंगे, ये थ्योरी झूठी साबित हुई। नेक्स्ट पॉइंट, देश और ज़्यादा यूनाइटेड हुआ, एकजुटता देखने को मिली, क्योंकि जैसा हमने डिस्कस किया पूरे देश में एक ही माहौल था कि कैसे ना कैसे करके इस युद्ध को जीता जाए। इंडिया के लोगों के जो इमोशंस थे वो बांग्लादेश के लोगों के इमोशंस के साथ थे। तो ये कुछ कंसिक्वेंसेस आप लिख सकते हो बांग्लादेश लिबरेशन वार के। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन, इसमें हमने बांग्लादेश लिबरेशन वार को डिटेल से डिस्कस किया। Thank you, thank you very much for discussion.